हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Dear Friends में। हम यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के PREVIOUS YEAR के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। अगर आपने इससे पहले वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आपको यहाँ पे आई कार्ड में सारी वीडियोस मिल जाएगी, साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स और स्क्रीन एंड पे भी आपको वीडियोस मिल जाएगी। और अगर आप सारी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आपको प्लेलिस्ट में सारी वीडियोस एक फॉर्मेट में मिल जाएगी, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज के हमारे क्वेश्चन में। क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है the capacitors used in single phase capacitor motors have no. तो यहाँ पे हमसे कहा जा रहा है कि जो हमारे पास cap, single phase capacitor motor होती है उसमें क्या चीज़ नहीं होती है। तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शंस गिवन है। तो यहाँ पे फर्स्ट में गिवन है कि वोल्टेज रेटिंग, वोल्टेज रेटिंग तो हमें गिवन होती है। बात करते हैं नेक्स्ट गिवन है डायलैक्ट्रिक मीडियम, ये भी हमें गिवन होता है। साथ में बात करते हैं ऑप्शन थर्ड है पोलरिटी मार्किंग, तो ये चीज़ नहीं होती। पोलरिटी में जो मार्किंग है उसमें आई मीन मीन जो प्लस और माइनस लिखा होता है वो चीज़ नहीं होती है। फोर्थ में लिखा हुआ है डेफिनेट वैल्यू, डेफिनेट वैल्यू ये आंसर मार्क करके आते हैं मुझसे, जबकि ऐसा है कि जो कैपेसिटर होता है उसमें जो रेंज गिवन होती है वो आपकी डेफिनेट वैल्यू, मतलब एक वैल्यू है पर्टिकुलर, वो आपको गिवन है, वही चीज़ यहाँ पे बोली जा रही है। तो यानी कि आपको कैपेसिटर रेंज गिवन होती है। ऑप्शन फोर आपका यहाँ पे सही है। आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा नहीं होता, तो ऑप्शन थर्ड है आपका, ये आपका राइट हो जाएगा। तो ये सब मैं हटा देती हूँ वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि इतने सारे राइट है। तो ऑप्शन थर्ड आपका बेसिकली यहाँ पे राइट हो जाएगा, पोलरिटी मार्किंग नहीं होती है। यही हमसे पूछा जा रहा है कि have no. I hope से ये क्वेश्चन आप सबके क्लियर हो गया होगा। आप सबने देखा भी होगा जनरली जो सिंगल फेज कैपेसिटर मोटर होती है उसके अंदर उसकी वोल्टेज रेटिंग होती है। डायलेक्ट जो कैपेसिटर होता है हम यूज़ में लेते हैं उसमें वोल्टेज रेटिंग होती है उसकी, एक पर्टिकुलर डायल जो डायलेक्ट्रिक मीडियम होता है, और साथ में उसमें कैपेसिटर की रेंज लिखी हुई होती है और टेम्परेचर भी लिखा होता है। तो ऑप्शन थर्ड आपका जो पोलरिटी मार्किंग है वो नहीं होती है, प्लस माइनस इस तरह से मार्किंग नहीं हो रही होती है। तो ऑप्शन थर्ड आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। यही हमसे पूछा जा रहा है। वैसे क्वेश्चन था, अगर आपको पता है तो आप इसका आंसर मार्क करोगे, वरना आप आगे चलोगे। इस तरह का क्वेश्चन था। I hope तो सबको ये क्वेश्चन अब पता चल गया होगा, जिसको नहीं पता था। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।